दोस्तों अगर आप भी सूरी कुमार यादों को खतरनाग बल्ले बास मांते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों जहां कोहली से लेकर सूरीय ने अफरीका के खिलाफ मैदान पर उतरते ही बल्ले से तबाही मचाई तो वहीं इस मुकाबले में एक ऐसी खुबसूरत बला को देखा गया जिसकी खुबसूरती के आगया रुषका शर्मा और धानश्री भी फेल हैं जहां इंडिया और साउथ अफरीका के मैच में ये लड़की पूरे मुकाबले में आकरशन का केंद्र रही आखिर कौन थी वो मिस्ट्री गल उसे जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा लेकिन उसे पहले आप सभी को क्या लगता है कि विराड कोली और सूरी कुमार यादो में से खतरनाक बल्लेवाज कौन है इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजगा दोस्तो भारत और साउथ अफरिगा के बीच एक ऐसा एतिहासिक मुकाबला के लगया जिसमें सब को हिला कर रख दिया इस मुकाबले में तो भारती बल्लेवाज जैसे सिर पर कफन बांद कर मैदान पर उतरे थे रोहित और राहुल ने तबाही मचाना शुरू कर दिया था और जहां कप्तान रोहित ने चोके चके बरसा कर ताबड तोड 43 बना दिये थे तो वहीं दूसरे चोर पर आज राहुल भी कोहराम मचाने के मूड में ही मैदान में उतरे थे जहां उन्होंने 28 गेदों पर 57 डन ठोक डाले तो वहीं इन दोनों के बाद आती है विराट कोहली और सूर कुमार यादो की सुनामी जियां इन दोनों बल्ले बाजों ने पिछले मुकाबले के फॉर्म को बरकरार रखते हुए आपको बता दे कि केवल 22 गेदों में ही दूफानी एक्सटन बना दिये और अपनी पारी में 5 चोके और 5 खतरनाक चके भी लगाए इसके लाबा किंग कोहली ने भी केवल 28 गेदों में ही 49 गेदों की दूफानी पारी खेली और 7 चोके और खतरनाक चकों के साथ विराट कोहली ने इस पारी की बदोलत अफरीका के सामने एक असंभाव सा लक्ष खड़ा कर दिया और जीत भी हासिल कीप लेकिन इसी मुकाबले में एक लड़की ने सब का दिल जीत लिया दरसल दोस्तों आपको बता दे कि भारत और साउथ अफरीका के बीच मुकाबले म कैमरा मैं का कैमरा कई बार एक लड़की के चहरे पर फोकस किया जہाँ आपको بتा दे कि मुकाबले में आई वो लड़की क्ई बार कैमरे में देखी गई और देखते ही देखते होस की खुबसूरती सोशल मीडिया पर आग की तरह वारन हो गई टीम इडिया को सपोर्ट करने पहुंची वो मिस्ट्री गल पूरे मुकाबले के आकरशन का केंदर बनी रही अब उसकी खुबसूरती को सोशल मीडिया पर जम कर सर्च किया जा रहा है हलाकि अभी तक उस लड़की का नाम नहीं पता चल पाया लेकिन उसकी खुबसूरती लोग खुब पसंद कर रहे हैं दोस्तो आपको बता दे कि इस मुकाबले में साउथ अफरिका को 16 रनों से भारत ने हरा दिया डेविड मिलर ने 47 नेटों में 106 रनों की शांदार पारी खेली शतकी पारी खेली और ऐसा लगा कि वो हमसे मुकाबला चीन लेंगे लेकिन अंतता है जीत हमारी टीम की होई तो दोस्तो आप इस मिस्ट्री गल की खुबसूरती को 10 में से कितने नंबर देंगे इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सिक्चन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के ओ देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल धन्यवाद